बहुत काम की बातें। नंबर एक, रोजाना एक टमाटर खाने से बाल जल्दी सफेद नहीं होते। नंबर दो, लंबे समय तक लगातार झुककर बैठने या टीवी देखते रहने से रीढ़ और गर्दन से जुड़ी समस्याएं हो सकती है। नंबर तीन, सुबह खाली पेट सौंफ का पानी पीने से वजन कम होने लगता है। आपको इसका असर 10 से 15 दिन में दिखने लग जाता है, इसलिए सौंफ का पानी आप दिन में जरूर पिए। नंबर चार, अगर चूहों से परेशान हो तो पुदीने को कुचलकर हर दरवाजे के किनारे पर रख दे, इससे चूहा नहीं आएंगे। नंबर पाँच, जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की दिक्कत हो तो उन्हें बादाम का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर छह, टमाटर का सूप पीने से वजन कम होता है। यह आंखों और त्वचा के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। नंबर सात, सुबह उठने सबसे पहले एक से दो गिलास गुनगुना पानी पीना चाहिए। यह शरीर से टॉक्सिक पदार्थ को और पेट साफ करने के लिए बहुत जरूरी है। नंबर आठ, सुबह नाश्ते में कुछ खाने के बाद चाय पीनी चाहिए, वरना यह सेहत के लिए बहुत नुकसानदायक है। नंबर नौ, खाना खाने के समय कभी भी कभी पानी नहीं पीना चाहिए, इससे पाचन क्रिया पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। नंबर दस, अगर आपके घर में घुटन महसूस हो रही है तो थोड़ा सा कपूर लेकर उसको जलाकर पूरे घर में घुमा दे, इससे ऑक्सीजन लेवल बढ़ता है। नंबर ग्यारह, अगर आपके सर्दी जुकाम हो रखी है तो कपूर पानी में डालकर भाप ले, इससे सर्दी जुकाम में फायदा मिलेगा। नंबर बारह, चने और जौ के आटे की रोटी खाने से इंसान हमेशा जवान बना रहता है और शरीर को ताकत मिलती है। नंबर तेरह, जब कभी शरीर पर इन्फेक्शन हो जाए तो पानी में तीन से चार चम्मच दही का पानी मिलाकर नहाने से शरीर का इन्फेक्शन दूर होता है। नंबर चौदह, हमको ज्यादा टेंशन नहीं लेनी चाहिए। ज्यादा टेंशन लेने वालों के खून गाढ़ा हो जाता है, जिससे उनके खून के थक्के जमने लग जाते हैं। यही कारण है कि ज्यादा टेंशन लेने से लेने वालों के हर अटैक जल्दी आता है। इसलिए कभी भी हमको ज्यादा टेंशन नहीं लेनी चाहिए, हमेशा हमेशा खुश रहना चाहिए। नंबर पंद्रह, अगर आपको पेशाब रुक रुक कर आता है तो आप रोजाना नारियल पानी का सेवन करें, इससे आपको बहुत फायदा होगा। नंबर सोलह, पाँव के बल बैठकर खाना मत खाएं, इससे बुढ़ापा जल्दी आता है, क्योंकि पाँव के बाल बैठने से सीधा असर हमारे दिमाग पर पड़ता है। नंबर सत्रह, जब भी आप दूध को गर्म करो उसमें एक इलायची डाल लो, इससे दूध जल्दी खराब नहीं होता।
नंबर 18 अगर आपको चेहरा हमेशा साफ सुथरा रखना है तो हफ्ते में एक करेले का जूस या नीम के पत्तों का जूस जरूर पिया करें, लेकिन हमारे चेहरे को भी निकलता है, जिससे फोड़े फुंसियां और दाग धब्बे नहीं पड़ते। नंबर 19 ब्लड प्रेशर के मरीज को कभी भी डालना घी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, हमेशा तेल का ही सेवन करना चाहिए। नंबर 20 अगर सिर में हुए पड़ जाए तो नीम के पत्तों को उबालकर उसे पानी से सर को धोए और का तेल बालों में लगे, इससे जुड़े मर जाते हैं। नंबर 21 जो औरतें मोटापे का शिकार होती हैं, उन्हें अपनी डाइट में शिमला मिर्च और खीरे का सेवन जरूर करना चाहिए और जितना हो सके घर का काम करे, इससे उनका मोटापा कम होगा।